हालो सेरेंट्स बुड मॉनिंग मैं आपकी साइन्टी चैश्वता मैं बच्चो क्लास टेंद का आमारा चैप्टर चल रहा है इलेट्रिसिटी जिसमें आज हमें स्टेडी करने वाले हैं पार्ट पूर ओके और आज का मारा टॉपी क्या है पेशले वीडियो में हमने सब कुछ ये इलेट्रिक पोटेंसिल क्या होता है पोटेंसिल डिफरेंस क्या होता है वोल्टेज क्या होता है इलेट्रिक फिल्ल क्या होता है एवरिधिंग सब कुछ हमने स्टेडी कर लिया और बहुत अस्ची difference की वज़े से ही flow करता है क्योंकि potential में जब difference आएगा तो high potential से current आपने low potential की तरफ move करता है वहाँ पर एक छोटा सा point रह गया था volt ठीक है न definition of one volt volt जो है यह unit होता है किसका unit होता है तो यह potential difference का unit होता है कहीं भी अगर हम पढ़ते हैं क्योंकि ही electric potential क्या है एक केवली कार्पनिक बनाये गया है concept समझने के लिए ठीक है और वास्तों में जो circuit में होता है वो होता है electric potential difference यह सारी चीजे मैंने आपको पिछले वीडियो में बता दिया था और बचो पिछले वीडियो के link आपको अगर आपको पिछला वीडियो देखना है तो उसके लिंक आपको देखें प्ले लिस्ट में तो वैसे ही मिल जाएगा है आपको continue part 1, part 2, part 3, part 4 इस तरहीं किसे मिल जाएंगे ठीक है लेकिन फिर भी अगर आप देखना चाहें तो आपकी सुविधा के लिए इसी वीडियो के एक description में आप जाएंगे तो वहाँ पर पिछले वीडियो के लिंक मिल जाएंगे तो बच्चों चलिए स्टार्ट करते हैं देखें वोल्ट है न वोल्ट क्या होता है यह potential difference, electric potential difference या electric potential का unit होता है वोल्ट ओके यह जो वोल्ट होता है इसी को electric potential difference को voltage भी बोलते है और unit होता है इसका वोल्ट अब यहाँ पर कह रहा है कि 1 वोल्ट का क्या मतलब है तो 1 वोल्ट का क्या मतलब होता है देखें potential difference यानि कि A से B तक जाने में ठीक है potential difference मतलब high potential से low potential काम करने में जितना भी हमको work करना पड़ा ठीक है charge को एक point से दूसरे point तक ले जाने में जितना भी हमको का पर पाम करना पड़ा उसी को क्या बोलेंगे electric potential difference तो एक point से यहां का electric potential difference क्या है यहां का electric potential क्या है तो final से initial को minus कर देते हैं तो हमारा बन जाता है electric potential difference तो यह होता क्या है V is equal to Q upon T अब यहाँ पर आपको V को अगर आप 1 कर देते हैं ठेक है ना या V को तो आपको निकालना ही है वन वोल्ड का डेफिेशन पूछ रहा है ना तो अगर हमको 1 Joule वर्क करना है वर्क का यूनिट क्या होता है बच्छों जूल अगर 1 Joule वर्क करते हैं हम 1 kulars को एक जहन से दूसरी जहन तक ले जाने में ठीक है 1 kulars यह मेरे पास 1 kulars है इसको एक जहन से दूसरी जहन तक ले जाने में A point से B point तक जाने में मुझे 1 joule का काम करना पड़ा मतलब मेरे charge की value भी 1 थी ठीक है और जो मैंने काम किया वो भी 1 था तो 1 और 1 ये दोनों ही cancel हो जाएंगी बचे का क्या हमारा आंसर आएगा हमारा 1 volt ठेक है 1 volt और इसी को कहा रहा था कि 1 volt को define करिए तो 1 volt को define करना है मतलब 1 volt, volt की value, potential की value आपकी 1 आनी चाहिए ठेक है तो ये भी 1 अगर रहता है 1 कुलाम चार्ज, 1 कुलाम चार्ज को यहां से और मैं यहां तक जा रहे हूँ और यहां से वहां तब पहुंचाने के लिए अगर मुझे 1 जूल वर्ग करना पड़ता है ठेक है, from 1.2 अनदर है ना एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ठेक है, then electric potential difference is called 1 volt करने के बाद, अब हम पढ़ेंगे component, symbol and function आपको जब electric, जब आप circuit बनाना सीखेंगे, ठीक है कि electric circuit बनाते कैसे हैं, जैसे आपको एक बल्ब जलाना है तो बल्ब को जलाने के लिए, आप यह चाहते हैं कि बल्ब ऐसा होना कि मेरे हाथ में रहें, मेरे इचाहओ तो मैंने switch on किया bulbs जल गया switch off किया bulb बन बेस्ट बन गया, ठीक है, यह मुझे fan चलाना है, ठीक है तो मैंने switch off किया, switch on किया, तो मैं band बन चाहते हैं फैन ऑफ हो हता है जला रहा है मतलब external source जो कि देगा है ना जो इलेक्ट्रिक पोटेंसल डिफरेंस दे रहा है और उस वायर में कॉपर का वायर है तो उसके फ्री इलेट्रों को जो move करवा रहा है जो push कर रहा है कि नहीं इधर की तरफ movement करो ठीक है यानि कि current जो flow करवाएगा वो मुझे source चाहिए यानि कि मुझे cell या battery चाहिए ठीक है तो यह चाहिए वायर चाहिए बल्ब चाहिए और मैंने कहा कि बल्ब मेरे हाथ में हो ठीक है कि मैं अपने हिसाब से अधर में देखिए तो हर जगह आपको electric circuit दिखाई देगा ठीक है पूरे कई जगह पर आपने circuit बनाया जैसे आपका फ्रीच चल रहा है ठीक है electricity से चलने वाले हर जगह पे क्या उसके लिए एक switch होगा वहाँ पर switch में देखा होगा अपने plug होगा switch होगा ठीक है पूरा अंदर हमको wiring connection करवाना पड़ता है तो बचो यह सारी चीजे तो हो गएंगे अटेच कर रहा है तो यह circuit है लेकिन अगर आपको copy में exam में देगा कि वही यह चीज यह चीज यह चीज यह है और इस सब को मिला करके आपको circuit तैयार करना है तो क्या आप वहाँ पर freeze draw करने लगेंगे क्या वहाँ पर fan draw करने लगेंगे मालो की जिसके drawing अची नहीं है तो वह विचारा क्या करेगा ना किस तरीके से उसको दिखाएगा कि कैसे कैसे wire attached है तो इसके लिए हमारे पास symbol होता है ठीक है जैसे बार बार हम chemistry में sodium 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 लिखते है कि आप symbol का इस्तेमाल करिए और उस चीज को सुविधा जनक तोर पे आप उसको वहाँ पर दिखा सकते हैं ठीक है पूरा drawing करने की जरोत नहीं होती है simple way में आप उसको दिखा सकते हैं तो simple सुविधा जनक बनाने के लिए पूरा circuit को है ना दिखाने के लिए exam है कि कप paper मे कम जगह में ही और हमने सब कुछ बता दिया कि देखो यहाँ पर मेरा resistance भी लगा हुआ है और यहाँ पर यह बल भी लगा हुआ है मतब जो भी हमने meter भी लगा रखाया बहुत कुछ जो भी लगा रखा हमने उन सब चीजों को अगर हमको show करना है तो हमारे लिए क्या होना च बर आट्री ल गया तो पूरा सेल और बयाटरी बनो तो क्या हम सैल और बैर्टरी इस तरीकर बना बना कि दिखाएंगे रा largest जिकोर भी लैंसी देखो यहां से वायर जा रहा है इस छोटी लाइन से भी वायर जा रहा है जो छोटा वाला लाइन है उसका electric potential होता है कम जहां का electric potential की value कम होती है low electric potential वाला उसको हम छोटी लाइन से दिखाते हैं high electric potential वाले को बड़ी लाइन से दिखाते हैं तो यह बड़ी वाली लाइन हो यह electric cell, यह रही कि हमको cell का diagram पूरा बनाने की जरूत नहीं है, अगर हमको circuit में कहीं cell दिखाना है, तो 1 plus 1 minus हमको बस दिखाना रहेगा, ठीक है, एक बड़ी line, एक चोटी line दिखा दो, बन गया हमारा cell, ठीक है, अब अगर आपको battery दिखाना है, battery क्या होता, मैंने आपको पहले cell हो गया, ठीक है, बड़ी line, चोटी line, यह दूसरा cell हो गया, बड़ी line, चोटी line, तीसरा cell हो गया, मैंने या पर कितना बनाया है, तीन cell बना लिया, तो 3 cell या 3 से अधिक cell को, जब हम आपस में, इनको combine कर देते हैं, तो क्या बन जाता है, यह battery बन जाता है, तो cell कितना powerful battery बन यह के लएगा, यह के लएगा battery, ओके, तो अगर आपको battery दिखाना है, तो आप इस तरीक से दिखाएंगे, यह सब क्या है, direct current source है, मतलब आपको, इनसे direct current मिलेगा है, आपने torch में cell लगा दिया, देखो, वाँसे current direct मिल रहा है, ठीक है, यह सब direct current source है, जो की, यह आपको दि दिखाने के लिए, आपको switch इस तरीके से draw करने के जरूत नहीं है, आप क्या करिए, आप जो है ना, सिर्फ इस तरीके का structure मना दीजे, तो इसका मतलब कि यह switch तो है, लेकिन यह switch तब है, जब यह close है, मतलब आपने fan बंद कर रखा है, तो आप इस तरीके से दिखाएंगे, ठीक है, यानि कि आपका switch क्या है, अभी देखो, sorry, open circuit है, यह आपका open circuit है, open circuit का मतलब हुआ, कि अभी यहाँ पर current flow नहीं हो रहा है, ठीक है, current flow नहीं हो रहा है, अभी touch करेंगे, current flow नहीं हो रहा है, क्योंकि switch यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, यहाँ पर हमने switch off कर रखा है, है ना तो यह switch off condition होता है no current flows ओके आप देखो जब हम switch on करेंगे तो बस यहाँ पर बीच में क्या करना है एक चोटा सा dot बना दीजे तो यह क्या बन जाता है switch on का बन जाता है तो switch off आपको शो करना है कि यह देखें यह switch on है ना switch off है ना तो एक यह line है ठीक है यह है और यहां से यह wire है आप देखो यह दोनों ही क्या है open है ठीक है तो यह wire इसके साथ open नहीं है मतलब इसके साथ जुड़ा हुआ नहीं है यह open है तो switch open ठीक है circuit open है अब ही यह switch off है और जब switch on रहेगा ना तो यह आया यूँ आया यह wire ठीक है अब यह wire ऐसे नहीं आएगा बल्गे इसको क्या करेंगे इसको यह वाला दूसरा हमारा देखो यह वाला line है ठीक है और इसको क्या करेंगे इसके साथ मतलब हम attach कर देते हैं ठी ऐसे भी show होता है ऐसे भी show होता है ठीक है अब देखें अब हम आ जाते हैं wire के connection पर कि अगर wire एक wire है उसके साथ ऐसे दूसरा wire जा रहा है ऐसे तो आप देखेंगे गर में रहते ही है तो wire part of an electric circuit electric circuit में जो wire क्या है यह उस circuit का एक part होता है तो यहाँ पर wire का connection दिखा रहा है कि एक wire है दूसरा wire है आप इस तरीके से उसको दिखा सकते हैं ठीक है अब यहाँ पर wire crossing without joining अब आपको यह दिखाना है कि एक wire तो यह जा रहा है और एक wire ऐसे आ रहा है लेकिन यह दोनों wire के बिच में gaping है ठीक है ना एक wire यह है ओके देखो एक wire तो यह है ऐसे ठीक है और दूनों के बिच में gap है यहां से बना रहा हूँ हूं तो यहां पर समझ में यहाँ गया गया ठीक है लेकिन को कैसे दिखाए तो यहां पर दोनों wire यह दूसरे से connected नहीं है दोनों wire अलग अलग है एक wire ऐसे एक वाइस तरीके से आ रहा है तो उसको गया दिखाने के लिए य समझ जाना कि यह wire इस wire के साथ जुड़ा हुआ नहीं एके वली क्या है ऐसे इसके साथ मतलब यह ऐसे आ रहा है होरिजंटल में तो दूसरा वर्टिकल में लाइन आ रहा है ठीक है न वाइर ऐसे आ रहा है ओके तो wire crossing without joining है न वाइर क्रोस तो कर रहे हैं दूसरे को लेकिन without joining जोईन नहीं है इस बात का ध्यान देना है ठीक है अब आज जाते हैं next पर देखें electric bulb आता है तो उसको हम कैसे बनाएंगे electric bulb का symbol इस तरीके का ठीक है यह हमारे electric bulb है और फिलहाल यह जो बल्ब है यह glow नहीं कर रहा है अगर आपको glowing bulb बनाना है तो उसको हम कैसे बनाएंगे बच्चो देखो glowing अगर bulb है ना तो यहाना bulb बन गया और bulb को हमने क्या कर दिया इसको हमने यहां पर ऐसे दिखा दो कि मह찰 किया निकल रह як-bon actually कर रहा है दो बल्स क्या है do एक source of light जैंब एक source of light मतलब से आपको क्या मिलेगा light दया होला से अभी मुझे इस कमने में लैट चाहिए था तो मैंने बल्ब ओन किया तो मुझे लाइट मिल रहा है ठीक है तो सोर्स ओफ लाइट यहां पर हमने बल्ब ले लिया उसी तरीके से फैन वगर यह सभी चीजे भी क्या है यह सब अब सोर्स ओफ आपको अगर हवा चाहिए ठीक तो fuse एक हमारे circuit को पूरा electric circuit जो होता है उसको बचाने के लिए एक device होता है जिसको मोलते हैं fuse यानि कि यह कहता है कि अगर कभी भी कुछ ऐसा emergency आ गया है और circuit के अंदर अचानक से suddenly मतलब high current गरा जाता है तो उस समय पर मैं तुम सब को बचा लूँगा मैं अपनी कुरबानी दूँगा ठीक है तो जो खुद की कुरबानी देता है और पूरा circuit बचा लेता है यानि कि आप देखेंगे कि आपके घर में फ्रीज है टीबी है ठीक है बहुत सारी चीजे ऐसी महेंगे महेंगे चीजे है अगर high voltage आ जाता है ठीक है यह हम कहेंगे high current अगर एक साथ चानक म भेलने की और उसकी शम्ता वो थी नहीं और फ्रीज खराब हो जाता है कभी हम कहते हैं कि टीबी खराब होने को गया वहां से तो पहले वो मेरे पास आएगा मेरे से होकर के उसको गुजरना पड़ेगा ठीक है तो पूरे आपके मकान में जो current जा रहा है वो पहले मेरे पास पास हो करके जाएगा ओके अब होता क्या है कि अगर high current आएगा तो मैं अपनी कुर्बानी दूँगा आप सब को बचा लूँगा मैं अपनी कुर्बानी दूँगा ठीक है और high current अगर आया तो fuse का जो wire है वो क्या हो जाता है मतलब का melt हो करके और fuse का अंदर आप देखेंग सिफ उसको ही वो टॉलेट कर सकता है अगर उससे जादा current आया तो यह wire melt हो जाएगा ठीक है तो यह wire melt हो जाता था खराब हो जाता था मतलब खुद की उसने कुर्बानी दे दी fuse तो खराब हो गया लेकिन अंदर उससे से क्या होता है electricity का एक cut off हो जाता है और वहां से electricity तो अ आगे electricity गई नहीं तो जितने भी चीजें नहींगे आपके घर में पूरा फ्यूरा मतलब electricity का connection ही वहां पे कड़ जाता है तो अंदर की सारे चीजे सुरक्षे दाती है फिर वापस से हमको connect करने के लिए उस fuse को निकालते थे और दूसरे नए wire लगा करके मतलब उसको जिंद तो इसका मतलब की overloaded मतलब current ज़्यादा आ गया था तो वो power connection खतम हो जाता है फिर आप उसको उसको नीचे कर दीजे वापस से connection स्टार्ट हो जाता है ठीक है तो इस तरीके से यह safety device होते हैं जो की बचाते हैं आपकी घर के में जितने भी महंगी महंगी चीजे जो electricity से चल र resistance का मतलब क्या होता है? Resistance को इस तरीके से represent करते हैं और इसको resistance को show करने के लिए जो letter हमश्तेमाल करते हैं वो हता है capital R. ठीक है, resistance क्या होता है, तो आपके, resistance में आपको बताओं, देखे, resistance का मतलब होता है आपbreaker, break लगाने वाला, यानि की, जो आपकी speed को कम करने वाला है, तो current अगर flow कर रहा है, आप road पे अगर गाड़ी तेजी से भाग रही है, तो जगह जगह पर आप क्या लगे होते हैं, breaker लगे होते हैं, तो जिस speed से आप चल रहे हैं, क्या breaker में भी आप उसी speed से जाते हैं, नहीं, अगर आपको पता है कि आगे breaker है, तो आपको अपनी speed को कम कर पादा करें, कि नहीं, नहीं, तुम इतने speed से नहीं भाग सकते हो, रुको, ठीक है, तो जो रुकावड फ्लो करते हैं, रुकावड एक प्रोड्यूस करते हैं, current के current लुए ना, तो current के रास्ते में यह रुकावड पैदा करते हैं, उसे को हम कहते हैं resistance, अभी इस chapter में resistance के जहां resistance अगर आपने लगा दिया है circuit में इसका मतलब कि यहां तक तो plane road थी उसके बाद हमने road को क्या कर दिया बहुत खराब कर दिया जहां ता गड़े वड़े टेड़े मिढ़े है ना ऐसे इस तरीके का road बना दिया अब जो गाड़ी ऐसे road पर आ रही थी क्या इस road पर भी व हम represent करते हैं और इसका symbol होता है यह part of electric circuit यह भी part होता है जो की current को की speed को कम करने में इसका roll होता है और बहुत ही जबरदस्त रोल होता है resistance का जब हम इसके uses देखेंगे ना जैसे electric press हो गया जहां पर आपको heat generate करने की जूरूत है वहाँ पर हम ज्यादा resistance का इस्तिमाल करते हैं यह सब हम पढ़ेंगे कि इनका इस्तिमाल कहाएगा अब देखें variable resistance ठीक है जिसको हम raw stand भी कहते हैं variable resistance का मतलब की ऐसा होना चाहिए कि हमारी हिसाब से जैसे मैंने बोला ना कि मेरे हाथ में होना चाहिए कि bulb जले और न जले ठीक है ना तो bulb जल रहा है बुज रहा है फैं च लगाया तो सबस्टे मुझे यह फैदा हुआ कि जब मैं चाहूंगी तभी फैन चलेगा जब मैं नहीं चलेगा इसमें काम करें हूं तो लाइट जलेगा जब इसमें काम नहीं करूँगी तो यहां लाइट को switch off करके यहां से निकलोंगी ठीक है लाइट को मैं बंद कर एक सब् Ener解 रहे हैं तो resistance को जब घटा सके है MA कभी NI कर दिया कभी जदे लगा धिया कभी कम कर दिया तो अपनी हिसाब से अगर हम यह करते हैं तो इसी को क्या बोला जाता है variable और फेरियस्टेंस ज место होता है उसको तो आप कैसे रिप्रेजेंट करते हूं उसको हम इस तरीके से ठीक है न वेरियेबल ने एक मिनट इसके यह रिजिस्टेंस लगा हुआ इसमें यह एक एरो लगा कर रहा है कि आप देखेंगे जब तो वहां पर हमको न इसको आगे पीछे खिसकाने के लिए रहता है जिसको ख और खिसकाने वाला जो है जिसको हम थोड़ा इधर उधर स्लीप करवा रहे हैं वो उसको हम एरो से शो करते हैं अब एरो को आप ऐसे भी शो कर सकते हो और एरो को इस तरीके से भी दिखा सकते हैं तो हम वेरियेबल रिजिस्टेंस को ऐसे या ऐसे दोनों तरीके से दिखा स के लिए हमने variable resistance रख लिया है ओके नेक्स होता है एमीटर देखें एमीटर जो होता है हिंदी में ऑमीटर है ना तो जो ऑमीटर होता है यह capital A से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है और सरकल बना करके और इधर लाइन कीचेंगे इधर लाइन कीचेंगे एक साथ में पॉस्टिव लिख देंगे एक साथ में नेगेटिव लिख देते हैं तो इस तरीके से हम एमीटर को रिप्रेजेंट करते हैं अब एमीटर का इस्तिमाल कहां करना है अगर मुझे यह भी पता करना है कि to measure the magnitude of current की current इस circuit पे current कितना flow हो रहा है ठीक है तो उसके लिए जो मीटर लगा जाता है ना मीटर बताता है मीटर रीडिंग बताएगी कि कितना current यहां पर flow हो रहा है ठीक है तो current की कितनी supply है जो बताता है वो मीटर जो होता है एमीटर होता है ठीक है एमीटर को positive और negative इसमें दोनों terminal होते हैं मतलब positive औ किन्ता तो गु难रात हुम है लेको सिर्रीज माते हैं अगर मैंने इसको इसके नीचे रख दिया तो मैं कहूंगी कि black वाला और red वाला तो series में है लेकिन red वाला और blue वाला ये parallel में हो गया बास समझ रहा है तो connection जब हम सीखेंगे circuit बनाना तो उस circuit बनाने में हम ये भी सीखेंगे कि series connection क्या कहलाता है और parallel क्या कहलाता है लेकिन एक number का बहुत ही important question है ये यहाँ पर पूछा जाएगा आपसे कि emitter को हम क्यों circuit में इस्तिमाल करते हैं क्यों इसको लगाते हैं तो circuit में इसलिए लगाते हैं ताकि हम current की value कितना current flow हो रहा है उसका magnitude पता कर सके पहली बात और दूसरा इसको connect कैसे इसको connect किया जाता है एमिटर जब भी लगेगा न तो wire लगा करके parallel में लगा जाता है यह बहुत important question है बहुत important question ठीक है तो यह पूछा जाता है बच्चों exam में है न यह नमर में question आता है तो इसलिए इसको आप important लगा लेजी इस पर देखे वोल्ट मीटर तीनों ही टीनों ही वैसे important है देखे वोल्ट मीटर वोल्ट मीटर क्या करता है to measure the potential difference है न किसी भी दो point पर potential difference कितना है है न electricity तो अपने high potential से low potential की तरफ जा रही है तो दोनों का difference कितना है difference मतलब जैसे 1 point A है 1 point B है 1 point A है और B है ठीक है potential difference मालो सपोस करो कि यहाँ पर यह 10 पर है और यह 2 पर है तो potential difference कितना आ गया है यहाँ पर 8 point आ गया है ठीक है अब अगर मैंने यहाँ पर कर दिया मालो 8 और यहाँ पर मैंने कर दिया 4 potential difference कितना आ गया 4 आ गया ठीक है potential difference अगर दोनों में अंतर जादा रहेगा difference आप अगर ज़्यादा करेंगे न तो current भी ज़्यादा flow होगा ठेके तो इस कितना difference है इस वायर में potential difference कितना है अगर हमको किसी भी दो point का potential difference बता करना रहे है तो उसके लिए हम क्या लगाते हैं बच्चो voltmeter का इस्तिमाल करते हैं voltmeter जो होता है इसको V से represent करेंगे और ऐसे ही इसको प्लस और माइनस sign यहाँ पर हम लिके बताएंगे क्योंकि प्लस और माइनस हम कैसे attach कर रहे हैं उस तरीके से यहाँ पर प्लस और माइनस को show किया जाएगा और यह भी याद रखे कि always connected in series इसको हमेशा हम series में current करते हैं जो कि A meter case में होता है यह हमेशा parallel में होता है ठीक है A meter हमेशा parallel होता है और voltmeter जो होता है वो series में रहता है A meter मैं आपको कुछ technique बता रही हूँ है नहीं याद करने के लिए A से आप अमिता बच्चन मना सकते हैं क्या हाँ अमिता बच्चन अमिता बच्चन कैसे हैं एकदम सीधे हैं ठीक है तो ऐसा लगता है कि अमिता बच्चन के सामने अगर आप खड़े होते हैं तो यह parallel है मतलब हम सीधे सीधे हैं काफी लंबे हैं ठीक है तो A meter जो है वो parallel connection देगा वोल्ट मीटर का कैसे बना है वोल्ट मीटर वोल्ट मीटर वोल्ट मीटर कैसे होता है सीरीज में होता है ठेक है अगर आप वोल्ट मीटर सीरीज में होता है मुझे सोचने के लिए एक मिर्ट चाहिए मैं कुछ अच्छे सी टेक्निक बता रहे हूं है न जिसे आप याद रखे क्योंकि बहुत important question है आता है exam में देखो बचो मैंने trick बना लिया देखो आप न ऐसे याद रखना कि ये है हमारा क्या ये है हमारा A meter है न तो A meter रास्ते में चल के जा रहा है ठीक है और ये क्या है road है ओके तो road से इन दोनों को connect करके और हम बताएंगे कि A meter का connection कैसे है तो A meter और road पे जा रहा है ठीक है तो कहता है road पर से कि एए road पर जीते हैं ये पत्थर वगर है जो कुछ पड़े है न सब अटाओ ठीक है मेरे permit चुब जाएंगे ठीक है तो यानि कि ये road पे जो जा रहा है ये parallel जा रहा था पेडलर जा रहा था तो मतलब जो भी चुबने वाली थी वो देखोई इसके रास्ते में ही पड़ी हुई है न तो याद रखना है कि A meter हमेशा कैसे चलता है ये parallel ठीक है A meter पेडलर जा रहा था क्योंकि parallel जा रहा था पेडलर जा रहा था पेडलर जा रहा था रोड में चुब इसके पैर में चुब सकता था तो ये हमारा A meter ठीक है और ये A meter क्या कहता है कि मुझे जो है ना ये मुझे किसके पास जाना है मुझे जाना है वो मेरा इंतजार कर रही है ठीक है ये ए मिटर कहता है कि वो मेरा इंतजार कर रही है तो ए मिटर कैसे जा रहा है पैदल जा रहा है पैदल जा रहा है मतलब पैरलर ठीक है पैरलर ये चल के जा रहा है और कहता है कि वो मेरा इंतजार कर रही है वो कहा है वो रास्ते में ही है मतलब मेरे सीरीज में ही है ठीक है मेरे सीरीज में ही है रास्ते में ही है तो रास्ते में है मतलब कि वो मेरा इंतिजार करी है वो इसी रास्ते पर ही है ठीक है तो यानि कि ए मीटर तो पैरलर में जुड़ता है ठीक है और वोल्ट मीटर वो मेरा इंतिजार करी है वोल्ट मीटर किस में जुड़ेगा ये सीरीज में जुड़ेगा क्योंकि हम दोनों एक ही सीरीज में है ठीक है उसके बाद हम दोनों मिल करके क्या करेंगे वो मेरा इंतिजार करी है जब फिर तुम उसके साथ जाओगे तो क्या करोगे उससे बाते करोगे हा बेना इंतजार करी है सिरीज में ही है ठीक है तो वो मेरा इंतजार करी है तो में वोल्ट मीटर जो है वो सिरीज में जुड़ता है ओके इसके साथ जुड़ेगा वो लेकिन सिरीज में जुड़ेगा और फिर आप दोनों क्या करेंगे हम दोनों मिलकर के गाना गाएंगे वो यह भी किसमें जुड़ा हुआ है सिरीज में तो देखें गैलनोमेटर सिरीज में वोल्ट मीटर सिरीज में और ए मीटर कैसे चल रहा है पैदल चल रहा है तो ए मीटर जो हता है वो पैलर जुड़ा होता है ठीक है यह एक्जाब में बहुत इंपोर्टेंट कोशन है जो की और यह भी गैलनोमेटर भी जुड़ा होता है सिरीज में ठीक है एमिटर जो है यह क्या बताता है करेंट को बताता है वोल्ट मीटर पोटेंसल डिफरेंस को का मिजर्मेंट करना होगा और गैलनोमेटर यह डिटेट करता है डिटेट दो प्रेजिंस ओफ करेंट की यहां पर क नहीं आ रहा है तो current है या नहीं है इसमें current आ रहा है या नहीं है उसका presence जो में को बताता है न वह होता है Galenometer ठीके Galenometer को capital G से represent करते हैं एक विशेस बात कि इसको कहीं भी आप positive or negative यहाँ पर नहीं show करेंगे ठीके इसमें positive or negative show नहीं किया जाता है voltmeter में जब कि हम positive or negative यहाँ पर show करते हैं वो आप देखेंगे भी circuit में और A meter में भी positive or negative show किया जाता है तो बच्चों ये पूरा है आपने देखो देख लिया part 4 इसमें हमने पूरा देख लिया ये components जो भी हम components इस्तेमाल करने वाले हैं circuit बनाने में उनके क्या symbol है उनके क्या function है और हम ये symbol आपको पूरा यादोना चाहिए next video बच्चों जो हमारा part 5 होगा उसमें मैं आपको हर तर करते रहें कीप स्टडिंग कीप स्माइलिंग ओके है नाइस दे